हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? और आप सभी का स्वागत है हमारे channel Karma Ayurvedic paralysis treatment में, जहां पर हम आपके लिए Paralysis से जुड़े कई इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहते हैं। ऐसे ही आज हम आपको बताएंगे Paralysis होने पर आप कौन सा तेल लगा सकते हैं। तो चलिए जानते हैं। Paralysis शरीर की एक ऐसी स्थिति होती है जिसमें मानव के शरीर का कोई एक हिस्सा काम करना बंद कर देता है। ये समस्या अक्सर तब होती है जब आपके दिमाग की सेल्स डैमेज होने लगती हैं, जिससे कि आपका दिमाग काम करना बंद कर देता है और इससे धीरे-धीरे आपके शरीर का कोई एक हिस्सा Paralysis से प्रभावित हो जाता है। इस समस्या के कारणों की बात करें तो ये स्ट्रोक, सर में चोट, रीढ़ की हड्डी में चोट या मल्टीपल स्क्लेरोसिस की वजह से हो सकता है। दिमाग की कोशिकाओं के क्षतिग्रस्त होने से लकवे की समस्या हो सकती है, जिसके लिए ज़रूरी है कि आप कुछ ठंडे तेल का प्रयोग करें। लेकिन अगर आप Paralysis से ग्रस्त जगह पर तेल मालिश करना चाहते हैं तो इसके लिए आप गर्म तेल का प्रयोग कर सकते हैं, जिसके लिए कि तिल का तेल काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद माना जाता है। तिल के तेल से मसाज करने से आपके शरीर को गर्माहट मिलती है, जिससे कि आपके शरीर के अंग एक्टिव रहते हैं। इसमें मौजूद पॉली अनसेचुरेटेड फैटी एसिड जो आपके शरीर में चर्बी नहीं होने देता, साथ ही आपका blood circulation भी बिल्कुल ठीक रहता है, जिससे कि आपके शरीर की नसें काम करने लगेंगी और आपका Paralysis से प्रभावित हुआ अंग भी धीरे-धीरे एक्टिव होने लगेगा। इसके अलावा आप जैतून के तेल का भी प्रयोग कर सकते हैं। जैतून के तेल की तासीर भी गर्म होती है, जिसका प्रयोग आपके शरीर के लिए काफ़ी अच्छा होता है। इसका प्रयोग ब्लॉक हुई नसों को खोलता है, जिससे कि Paralysis की समस्या में आराम मिलता है। अगला है बादाम का तेल। बादाम के तेल में कई सारे पोषक तत्व मौजूद होते हैं जो कि आपके शरीर के लिए अच्छे माने जाते हैं। इससे मालिश करने से Paralysis रोग की दिक्कत में राहत मिलती है। तो ये है कुछ खास तेल जिनका प्रयोग किया आपकी Paralysis की परेशानी को दूर रखता है। तो आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद है कि आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई होगी। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, हेल्दी रहें। नमस्कार।